नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल पर। तो आज का जो वीडियो है, आज हम बात करेंगे, आपने महाकाल के मंदिर Bateshwar dhaam के बारे में तो सुना ही होगा, जो कि लोकेटेड है शिकोहाबाद में। तो आइए जानते हैं इसका ऐतिहासिक काल क्या रहा है और ये अपने आप में इतना खास क्यों है, इतना प्रसिद्ध क्यों है। तो आइए जानते हैं। उत्तर प्रदेश के आगरा जनपद की बाह तहसील में आगरा से 70 किलोमीटर और शिकोहाबाद से 22 किलोमीटर दूर स्थित गांव बटेश्वर अपनी पौराणिक और ऐतिहासिकता के लिए प्रसिद्ध है। यमुना तट पर बसे इस प्राचीन गांव का पुराना नाम शौरीपुर है। बाह से 10 किलोमीटर उत्तर में यमुना नदी के किनारे बाबा भोलेनाथ का प्रसिद्ध स्थान Bateshwar dhaam है। यहाँ पर हर साल कार्तिक शुक्ल पक्ष दूज से बहुत बड़ा मेला लगता है। आइए दोस्तों, आप जानते हैं गांव बटेश्वर के बारे में। यह एक प्राचीन और गौरवशाली तीर्थ है जिसमें सतयुग, त्रेता, द्वापर युग का इतिहास छिपा हुआ है। यहाँ जैन तीर्थकर भगवान नेमिनाथ की जन्मस्थली भी है। इसका उल्लेख लिंग पुराण, मत्स्य पुराण, नारद पुराण तथा महाशिव पुराण में भी है। महाशिव पुराण के अंतर्गत कोटि रुद्र संहिता के अध्याय दो में श्लोक 19 में इस तीर्थ की चर्चा है। बटेश्वर में भदौरिया राजाओं का राज था। उनका महल जीर्ण शीर्ण अवस्था में खड़ा आज भी अपनी भव्यता की कहानी कहता है। इस महल से एक सुरंग नीचे ही नीचे यमुना तट के जनाना घाट को गई थी, जहां रानियां स्नान करने जाया करती थीं। छोटी लाखौरी ईंटों से बना यह किला किसी समय बटेश्वर की शान था। अब तो यह किला झाड़ झंझाड़ और घास पात से पटा है। वर्षा के दिनों में यहाँ कभी कभी चांदी के सिक्के मिल जाते हैं। बटेश्वर में किसी समय गोसाइयाँ, बोरागियों और ब्राह्मणों की बहुत सुंदर हवेलियाँ थीं। आज वह हवेलियाँ नष्ट हो गई हैं। बड़े बड़े टीलों पर बसा यह ऐतिहासिक गांव धीरे धीरे उजड़ता चला जा रहा है। यहाँ दो दो मंजिल के अनेक भव्य मकान खाली पड़े हैं। बटेश्वर गांव के घर टीलों पर बने हुए हैं। यहाँ के अधिकांश कुओं का पानी खारा है। यमुना तट पर एक प्रसिद्ध प्राचीन कुआं है जिसे बूढ़ा कुआं कहते हैं। इस कुएं का पानी बहुत शीतल और मीठा है। किंवदंती के अनुसार यहाँ पर भगवान श्री कृष्ण के पितामह राजा शूरसेन की राजधानी थी। जरासंध ने जब मथुरा पर आक्रमण किया तो यह स्थान भी नष्ट भ्रष्ट हो गया था। बटेश्वर महात्म्य के अनुसार महाभारत युद्ध के समय बलभद्र रिक्त होकर इस स्थान पर तीर्थ यात्रा के लिए आए थे। यह भी लोकश्रुति है कि कंस का मृत शरीर बहते हुए बटेश्वर में आकर कंस किनारा नामक स्थान पर ठहर गया था।
अकबर के समय यहाँ भदौरिया राजपूत राज्य करते थे। ऐसा कहा जाता है कि एक बार राजा बदन सिंह, जो यहाँ के तत्कालीन शासक थे, अकबर से मिलने आए और उसे बटेश्वर आने का निमंत्रण देते समय भूल से यह कह गए कि आगरे से बटेश्वर पहुँचने में यमुना को नहीं पार करना पड़ता, जो वस्तु स्थिति के विपरीत था। घर लौटने पर उन्हें अपनी भूल मालूम हुई, क्योंकि आगरे से बिना यमुना पार किए बटेश्वर नहीं पहुँचा जा सकता था। राजा बदन सिंह बड़ी चिंता में पड़ गए और भय से कहीं सम्राट के सामने झुका झूठा न बनना पड़े, उन्होंने यमुना की धारा को पूर्व से पश्चिम की ओर मुड़वा कर उसे बटेश्वर के दूसरी ओर कर दिया। और इसलिए कि नगर को यमुना की धारा से हानि न पहुँचे, एक मील लंबे अत्यंत सुदृढ़ और पक्के घाटों का नींव और यहाँ पर निर्माण करवाया। Bateshwar dhaam के लिए एक कथा कही जाती है कि राजा भदावर के और तत्कालीन राजा परमार के यहाँ उनकी रानियों ने गर्भ धारण किया और दोनों राजा एक अच्छे मित्र थे। दोनों के बीच समझौता हुआ कि जिसके भी कन्या होगी वह दूसरे के पुत्र से शादी करेगा। राजा परमार और राजा भदावर दोनों के ही कन्या पैदा हो गई और राजा भदावर ने परमार को सूचित कर दिया कि उनके पुत्र पैदा हुआ है, जो कि झूठा था। उनकी झूठी बात का परमार राजा को पता नहीं था। वे अपनी कन्या को पालते रहे और राजा भदावर के पुत्र से अपनी कन्या का विवाह करने के लिए बाट जोहते रहे। जब राजा भदावर की कन्या को पता लगा कि उसके पिता ने झूठ बोलकर राजा परमार को उसकी लड़की से शादी का वचन दिया हुआ है, तो वह अपने पिता के वचन को पूरा करने के लिए भगवान शिव की आराधना यहीं बटेश्वर नामक स्थान पर करने लगी। जब राजा परमार की खबरें राजा भदावर के पास आने लगीं कि अब शादी जल्दी की जाए, उधर राजा भदावर की कन्या अपने पिता की लाज रखने के लिए तपस्या रखने लगी और उसकी विनती न सुनी जाने के कारण उसने अपने पिता की लाज को बचाने हेतु यमुना नदी में आत्महत्या के लिए छलांग लगा दी। भगवान शिव की गई आराधना का चमत्कार हुआ और वह कन्या पुरुष रूप में इसी स्थान पर उत्पन्न हुई। राजा भदावर ने उसी कारण से इस स्थान पर 101 मंदिरों का निर्माण करवाया, जो आज बटेश्वर नाम से प्रसिद्ध है। यहाँ पर यमुना नदी चार किलोमीटर तक उल्टी धारा के रूप में बही है। यमुना की धारा को मोड़ देने के कारण 19 मील का चक्कर पड़ गया है। भदौरिया वंश के पतन के पश्चात बटेश्वर में सत्रहवीं सदी में मराठों का आधिपत्य स्थापित हुआ। इस काल में संस्कृत विद्या का यहाँ पर अधिक प्रचलन था, जिसके कारण बटेश्वर को छोटी काशी भी कहा जाता है। बटेश्वर के घाट इसी कारण प्रसिद्ध हैं कि उनकी लंबी श्रेणी अविच्छिन्न रूप से दूर तक चली गई है। उनमें बनारस की भांति बीच में रिक्त नहीं दिखाई पड़ता। रात्रि में जब पूरा जब आरती पूजा होती है, तब घंटा, घड़ियाल और शंख आदि के स्वरों से वातावरण गुंजित हो उठता है। जय शंकर आदि के पावन तुमुल गगनभेदी स्वरों से जनमानस को भक्ति भाव में लीन कर देने वाले इस तीर्थ का महत्व बहुत अधिक है। भदावर में लोक विश्वास है कि सभी तीर्थों की यात्रा तब तक पूरी नहीं होती जब तक कि बटेश्वर में पूजा का जल न चढ़ाया जाए।
आदिकाल से ही बटेश्वर शिव तीर्थ रहा है। गर्ग संहिता में कहा गया है कि श्रावण शुक्ल और महाशिवरात्रि पर यमुना स्नान करने पर अक्षय पुण्य मिलता है। यह ब्रजमंडल की चौरासी कोस की यात्रा के अंतर्गत आता है। आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये कंटेंट अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये कंटेंट अच्छा लगा है और ऐसी जानकारी के लिए अगर आप चाहते हो मैं नया वीडियो लेते आता रहूँ तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।